हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे, मस्त होंगे। तो चलिए आज हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास को कंटिन्यू करते हैं, जो कि है m2r5.1 के चैप्टर वन की एक एमसीक्यू क्लास है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, ठीक है जी। तो हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि the format of data, the format of data delivered over the internet और another network is governed by a set of rules. मतलब इंटरनेट या किसी अन्य नेटवर्क पर वितरित डेटा का प्रारूप नियमों के एक सेट द्वारा नियंत्रित होता है। ये नियम कौन से होते हैं? ये जो नियम होते हैं ये कौन से नियम होते हैं? क्या वो टीसीपी आईपी नियम होते हैं, क्या वो यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल के नियम होते हैं, या क्या वो इंटरनेट प्रोटोकॉल के नियम होते हैं, या डी सेशन प्रोटोकॉल के नियम होते हैं। प्रोटोकॉल का मतलब ही एक तरीके से इंटरनेट के माध्यम में नियम होता है जो हमारे डेटा को लाने ले, ले जाने, ठीक है, और इंटरनेट की एक्सेस को प्रोवाइड करने की सुविधा देते हैं, ठीक। तो इसमें जो आपका पहला आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। कह रहा है ना, इंटरनेट या किसी अन्य नेटवर्क पर वितरित डेटा का प्रारूप, मतलब कि किसी भी डेटा को डिलीवर्ड करने के लिए, सीधी सी बात में किसी भी डेटा को डिलीवर्ड करने के लिए किस नियम की जरूरत पड़ती है, तो जो जिस नियम की जरूरत पड़ती है वो आपका टीसीपी हो जाएगा, ठीक है। अब यूजर डेटाग्राम ये क्या होता है? तो देखिए यूजर डेटाग्राम कहिए या यूडीपी कहिए, ठीक, ये एक दोनों एक प्रोटोकॉल है जो टीसीपी के अंदर आता है, ये टीसीपी के अंदर आता है, ठीक। तो चलिए हम लोग इसके बारे में थोड़ा अच्छे से जान लेते हैं कि ये क्या है। देखिए जो यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल है ये कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है। जो ये हमारा यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल है, देखिए जो मैं आंसर करेक्ट होगा उसको रेड कलर से करूंगा और जिस चीज के बारे में समझा रहा हूँगा उसको मैं ग्रीन कलर से टिक करा करूंगा, ठीक। अब हम लोग इसके बारे में देख लेते हैं यूजर डेटा प्रोटोकॉल के बारे में। तो यूजर डेटा प्रोटोकॉल में अभी आपको देखिए यहीं पे बताया दे रहा हूँ कि इसका जो काम है वो सिर्फ और सिर्फ कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल को के लिए होता है। मतलब कि जब कभी आप एक दूसरे यूजर से इंटरनेट के माध्यम से कोई किसी भी प्रकार का कम्युनिकेशन करेंगे, चाहे वो कॉल करें इंटरनेट के मदद से, चाहे चैट करें, तब ये यूडीपी जो user data protocol user datagram protocol है ये एक्टिव होता है, ठीक है। अब ये जरूरी नहीं है सिर्फ दो लोगों के बीच में हो, हो सकता है वेरियस कंप्यूटर्स का एक नेटवर्क हो, उनके बीच में हम लोग मैसेजेस को सेंड कर रहे हों।
ठीक, चलिए इसके बाद आ जाता है आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल। इंटरनेट प्रोटोकॉल ये आपके सिस्टम में इंटरनेट को एक्सेस करने की फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है। जो आईपी है ये आपके सिस्टम में इंटरनेट प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोवाइड करा फैसिलिटी, इंटरनेट की फैसिलिटी प्रोवाइड कराने की जिम्मेदारी रखता है। फिर सेशन प्रोटोकॉल जैसी कोई चीज़ नहीं होती है, ठीक होती है, हालांकि इसको हम लोग निगलेक्ट ही करके चलेंगे। तो इस वाले में, फर्स्ट वाले में आपका आंसर नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक, तो चलिए हम लोग नीचे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं क्या कहता है। हाँ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the length of an IP packet. अब आईपी पैकेट की अगर कोई लेंथ, जो आईपी पैकेट की लेंथ है including the data and header, data को इंक्लूड करके और उसके हेडर के साथ में is specified in term of bits. ठीक, इसको एक, इसको एक किस टर्म में, किस टर्म में स्पेसिफाइड करा जाता है। देखिए मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ फिर से पढ़ के। कह रहा है डेटा और हेडर सहित आईपी पैकेट की लंबाई बाइट्स के संदर्भ में निर्दिष्ट की जाती है। जब बाइट्स के मतलब जिसको बाइट्स, जिसकी यूनिट बाइट होती है वो क्या है, तो क्या वो फ्रेगमेंटेड, फ्रेगमेंट ऑफसेट है, या वो आईपी हेडर लेंथ है, या टोटल लेंथ है, या हेडर चेकसम है। अब फ्रेगमेंट ऑफसेट क्या होते हैं, तो देखिए फ्रेगमेंट ऑफसेट के बारे में मैं बता दूं, जो डेटा होता है, ठीक, ये काफी भागों में बटा होता है। ठीक, फ्रेगमेंट का मतलब होता है काफी भागों में बटा हुआ डेटा, और जो फ्रेगमेंट ऑप्शन ऑफसेट हो जाएगा ये हो जाएगा इसका फुल फॉर्म होता है फ्रेगमेंटेशन ऑफसेट वैल्यू। ठीक, इसका काम जीरो से लेके थर्टीन बिट की वाइड फील्ड को एक्टिव करना होता है। ठीक, तो खैर इसके बारे में इतना समझने वाला तो नहीं है, O-LEVEL इससे कभी क्वेश्चन भी नहीं पूछता है, तो ये पहला आंसर तो आपका गलत हो जाएगा। फिर कह रहा है IP header length, IP address के हेडर की जो लेंथ होती है, अब वो लेंथ कहाँ दिखाई देती है, जब कभी भी आप सर्च इंजन में जैसे गूगल पर कुछ सर्च करते हैं, ठीक है, तो देखिए नीचे एक सर्च इंजन होता है, ऊपर भी एक सर्च करने वाला बना होता है जो जिसे हम लोग एड्रेस बार बोल देते हैं, तो वहां पे एक आईपी हेडर लिख के लेंथ आ जाती है, वो होता है, या वो टोटल लेंथ होती है, या हेडर चेकसम होता है, नहीं। तो देखिए इस सेकंड वाले क्वेश्चन में आपका सी नंबर एकदम सही हो जाएगा। ठीक, सी नंबर एकदम सही हो जाएगा।
सी वाला आपका एकदम सही है, टोटल लेंथ। ठीक, लंबाई जो बाइट्स में बताई जाती है वो क्या है, वो टोटल लेंथ है उसकी। अब यहाँ पे कह रहा है हेडर चेकसम, हेडर चेकसम क्या होता है? तो हेडर चेकसम की हम लोग बात कर लेते हैं कि हेडर चेकसम क्या है। ठीक है, तो बस आप लोग साथ में बने रहिए और अगर किसी को किसी भी प्रकार की दिक्कत है तो बता दीजिए। तो देखिए हेडर की त्रुटियों को, जो हेडर चेकसम है, अब यहाँ नाम से ही पता चल रहा है हेडर तो सभी को पता है जो पेज के टॉप साइड में आता है। चेक, चेक मतलब किसी भी लाइन को, किसी भी डेटा के एरर को चेक करना। सम मतलब संपूर्ण, पूरा, कुल। ठीक है, तो इसमें हम लोग हेडर चेकसम में कह सकते हैं कि हेडर की त्रुटियों को जांच करने के लिए हेडर चेकसम का उपयोग करा जाता है। ठीक, बस एक छोटी सी लैंग्वेज में इसके बारे में इतना ही समझ लेंगे। ठीक है, तो हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपने, जो कि हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब देख लेते हैं इसमें कि क्या कह रहा है। हम्म, कह रहा है denotes that incoming packets are received by the upper layer protocol following the conclusion of IP address. कि दर्शा, यह दर्शाता है कि आने वाले पैकेट आईपी प्रोसेसिंग के समान समापन के बाद ऊपरी परत प्रोटोकॉल द्वारा प्राप्त किए जाएंगे। अब इस कह रहा है कि जैसे ही हमें आईपी एड्रेस की प्रोवाइड हो जाएगा, मतलब आईपी एड्रेस का काम खत्म हो जाएगा, उसके बाद जो उसके ऊपर प्रोटोकॉल आएंगे वो किसके द्वारा प्रोवाइड करे जाएंगे? तो क्या वो आपको सोर्स एड्रेस के द्वारा प्रोवाइड करे जाएंगे, क्या वो आपको डेटा के द्वारा प्रोवाइड करे जाएंगे, क्या वो आपको प्रोटोकॉल के द्वारा प्रोवाइड करे जाएंगे, या वो आपको हेडर चेकसम के द्वारा प्रोवाइड करे जाएंगे। ठीक है, तो ये जो चीजें हैं ये आपको प्रोवाइड करी जाएंगी प्रोटोकॉल के द्वारा, प्रोटोकॉल के द्वारा ये चीजें प्रोवाइड करी जाएंगी। ठीक, ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने वाली बात नहीं, बस ऐसे समझ लीजिए कह रहा है कि जो अपर लेयर है प्रोटोकॉल की वो पैकेट्स को आने के लिए किन चीज़ों का यूज़ करती हैं। तो पैकेट आएगा मतलब डेटा आएगा, डेटा आएगा मतलब कि उसमें कोई ना कोई नियम लागू होगा, यानी कोई ना कोई प्रोटोकॉल लागू होगा। ठीक, अब वो कौन सा प्रोटोकॉल हो सकता है, आप अगर समझते हैं कि डेटा को लाने ले जाने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल होता है, कम्युनिकेशन के लिए कौन सा प्रोटोकॉल होता है, तो आप समझ जाएंगे। ठीक है, तो इस वाले में आपका आंसर नंबर सी एकदम सही हो जाएगा। ठीक, हेडर चेकसम भी बता चुके हैं, हेडर चेकसम क्या होते हैं, कैसे वर्क करते हैं। ठीक है, चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लेते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा कह रहा है कि the local network administrator assign the as it identify a host on a network. स्थानीय नेटवर्क व्यवस्थापक इसे असाइन करता है क्योंकि यह किसी नेटवर्क पर होस्ट की पहचान करता है। अब जो एडमिनिस्ट्रेटर नेटवर्क होगा, ठीक है, जो एडमिनिस्ट्रेटर नेटवर्क होगा, ठीक, तो वो किन वैल्यूज को असाइन करेगा या किन एड्रेसेस को या किस नंबर को असाइन करेगा, ठीक। जी, तो पहला आपका ऑप्शन है ए, जो कह रहा है सोर्स एड्रेस होता है, या बी ये क्लास ऑफ आईपी होती है, या सी ये नेटवर्क नंबर है, या डी होस्ट है। तो जो स्थानीय नेटवर्क व्यवस्थापक से असाइन करता है, इस नेटवर्क पर होस्ट की पहचान करता है, वो कौन करता है, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन में आपका जो आंसर हो जाएगा डी वाला हो जाएगा। जो होस्ट की पहचान करता है वो होस्ट नंबर होता है, ठीक है, और जो सोर्स की पहचान करता है वो सोर्स एड्रेस होता है, ठीक। जो सर्वर की, जो नेटवर्क की पहचान करता है वो आईपी एड्रेस होता है, ठीक। जो नेटवर्क की पहचान करता है वो आईपी एड्रेस होता है, ठीक है ना। तो अगर इसमें आपको कोई समस्या है तो आप लोग बता दिया करिए, ठीक है, कमेंट कर दिया करिए। अगर किसी को कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप पूछ सकता है। तो आपका ए आंसर गलत हो जाएगा, बी भी गलत हो जाएगा, ठीक है, और सी भी गलत हो जाएगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो जो हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, कह रहा है कि the generic, the generic name of a file और directory designates a specific place in file system. किसी फाइल या निर्देशिका का सामान्य नाम फाइल सिस्टम में एक विशिष्ट स्थान को निर्दिष्ट करता है, ठीक। किसी फाइल या निर्देशिका का सामान्य नाम फाइल सिस्टम में एक विशिष्ट स्थान को निर्दिष्ट करता है। अब क्या है, कौन सा क्या निर्दिष्ट करता है, किसका नाम निर्दिष्ट करता है, ठीक। A path name, B URL, C port number, D host number, ठीक। तो जो फाइल का नाम, जो फाइल का फाइल जो किसी नाम की फाइल है सिस्टम में, उसका एक विशिष्ट नाम होता है ना, तो कौन उसको डिनोट करता है, क्या पाथ नेम डिनोट करता है उसको? पाथ नेम बताता है।
या यूआरएल बताता है या पोर्ट नंबर बताता है, होस्ट नंबर बताता है। तो भाई साहब आप लोगों को बता दूं कि जब भी सिस्टम में कोई फाइल स्टोर होती है तो वहां पे इंटरनेट की तो ज़रूरत होती नहीं है। तो जब इंटरनेट की ज़रूरत नहीं होगी तो ना तो होस्ट नंबर होगा और ना पोर्ट नंबर होगा और यूआरएल तो बिल्कुल भी नहीं होगा। वहां पे सिर्फ और सिर्फ पाथ नेम होता है, सिर्फ और सिर्फ पाथ नेम होता है। ठीक है, तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। कह रहा है level one access in other name for level one connectivity correct is. Level one access level one connectivity का दूसरा नाम है। जो लेवल वन को एक्सेस करने के लिए लेवल वन कनेक्टिविटी जो है उसका दूसरा नाम क्या है? तो क्या उसका नाम इंटरनेट है या क्या उसका नाम डायल अप है? ठीक, इंटरनेट बिल्कुल नहीं हो सकता है क्योंकि इंटरनेट कनेक्टिविटी लेवल वन कनेक्टिविटी के लिए कारगर नहीं है। डायल अप तो आप लोगों को बता दिया कि इससे भी कनेक्टिविटी होती है, पर ये जो आपके टेलीफोन वायर है उनके थ्रू इंटरनेट भेजकर कनेक्टिविटी होती है, पर ये भी नहीं होंगे। तो आपका सी है गेटवे। तो जी हाँ, जो गेटवे हैं वो आपकी लेवल वन एक्सेस को दूसरे लेवल वन कनेक्टिविटी के साथ में कनेक्ट करते हैं। इसे ही हम लोग दूसरा, इसका दूसरा नाम भी बोल देते हैं, किसे? गेटवे को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि internet connection, the user of a internet connection will only receive the textual content of a web page. Internet connection के उपयोगकर्ता को केवल वेब पेज की पाठ्य सामग्री प्राप्त होगी। इंटरनेट कनेक्शन के उपयोगकर्ता को केवल वेब पेज की पाठ्य सामग्री प्राप्त होगी। जो हम लोग जो भी इंटरनेट कनेक्शन लेकर कोई भी यूज़र किसी भी प्रकार की वेबसाइट्स को या किसी भी प्रकार के साइट को ओपन करेगा तो उसके पास वेब पेज की जो पढ़ने लायक मटेरियल होगा सिर्फ वही मिलता है। ये किसके थ्रू होता है? ठीक, तो क्या ये सेल के थ्रू होता है या डायलअप के थ्रू होता है या टीसीपी आईपी या आईएसडीएन के थ्रू होता है? अब देखिए, जिन लोगों को डायलअप के बारे में नहीं पता है, ठीक है, तो अभी मैंने जस्ट ऊपर बताया कि डायलअप क्या होता है। डायलअप एक टेलीफोन केबल होती है जिसके थ्रू इंटरनेट आता है। तो क्या उसके थ्रू हम लोग पाठ्य सामग्री को देखते हैं? क्यों नहीं, ये तो बिल्कुल आंसर गलत हो जाएगा, इसका तो कोई मतलब ही नहीं हुआ।
ठीक, या टीसीपी के द्वारा देखते हैं, नहीं टीसीपी के द्वारा तो ट्रांसमिशन कंट्रोल होता है, या आईएसडीएन। तो आईएसडीएन क्या होता है मैं आपको बता दूँ, आईएसडीएन का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क। ठीक, ये एक कम्युनिकेशन स्टैंड स्टैंडर्ड है, नहीं तो ये भी नहीं हो जाएगा। इसमें जो आपका ऑप्शन हो है वो ए एकदम सही होगा, ऑप्शन नंबर ए एकदम सही हो जाएगा आपका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कह रहा है कि एक a sort of internet connectivity that utilizes a regular telephone line is known as internet access. अब देखिए, अभी मैं जो ऊपर बात कर रहा था वही यहाँ पे कह दिया। यहाँ पे कह रहा है कि एक प्रकार की इंटरनेट कनेक्टिविटी जो नियमित टेलीफोन लाइन का उपयोग करती है कहलाती है। क्या कहलाती है? क्या सेल कहलाती है, डायलअप कहलाती है, टीसीपी कहलाती है या आईएसडीएन कहलाती है? आप सभी लोग इसका जवाब दीजिए। आपके जवाब का मैं वेट कर रहा हूं अभी। कमेंट करिए, ज्यादा से ज्यादा लोग कमेंट करिए जी। तो जो इसका एकदम सटीक आंसर है वो डायलअप है। अभी मैंने आप लोगों को डायलअप के बारे में बताया, ऊपर के लगभग दो क्वेश्चन उसमें मैं आपको डायलअप के बारे में बता रहा हूं। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है? कह रहा है global internet connection through access is dependable and sealable. ठीक है, पहुंच के माध्यम से वैश्विक इंटरनेट कनेक्शन भरोसेमंद और सील करने योग्य होते हैं। जो इंटर ग्लोबल इंटरनेट कनेक्शन है थ्रू एक्सेस इज डिपेंडेबल, उनका एक्सेस जो एक्सेस के पर डिपेंड है और सील करने योग्य हैं। तो ऐसे कौन से कनेक्शंस हैं या ऐसे कौन से पॉइंट हैं? ठीक है, क्या वो शेल हैं या क्या आईएसडीएन कनेक्शंस हैं या डेडिकेटेड एक्सेस पॉइंट हैं या आईएसडीएन सर्विसेज हैं? तो आप लोग सभी लोग बताइए जल्दी से क्या हो सकता है इसका आंसर। सभी लोग जल्दी से कमेंट करें। अब मैं कुछ दिनों के बाद इस एमसीक्यू क्लास के नीचे जैसे ही कोई क्वेश्चन आएगा उस पर पोल आने लगेगी।
ठीक, कुछ दिनों के बाद मैं ऐसा करूंगा, कुछ सिस्टम बनाऊंगा कि जैसे ही आपके पास क्वेश्चन आए, क्वेश्चन के साथ में टाइम भी चलता रहे और पोल भी आती रहे। ठीक, तो इस वाले कनेक्शन में जो आपका आंसर है वो सी आंसर एकदम करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये डेडिकेटेड एक्सेस पॉइंट की हमको जरूरत पड़ती है किसी भी प्रकार के डिपेंडेबल और सीलेबल इंटर ग्लोबल इंटरनेट कनेक्शन को देने के लिए। आईएसडीएन मैंने अभी सभी लोगों को बताया। ठीक है, आईएसडीएन सर्विसेज भी आईएसडीएन से रिलेटेड ही होती हैं। तो हम लोग आगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक, तो जो कि हमारा है दस नंबर क्वेश्चन, ये कह रहा है कि the secure cell protocol, secure cell protocol sometime known as SSH, जिसे कभी-कभी एसएसएच नाम से भी जानते हैं। ठीक है, मतलब अब देखिए यहाँ सिक्योर का फुल फॉर्म जो है, एसएच का फुल फॉर्म यहाँ पे आपका दे रखा है, सिक्योर सेल, एसएच का फुल फॉर्म होता है सिक्योर सेल फ्लो प्रोटोकॉल। ठीक है, enable secure data transmission between two network devices, between two network devices. ठीक है, सिक्योर सेल प्रोटोकॉल जिसे कभी-कभी एसएसएच के रूप में जाना जाता है, यह सुरक्षित डेटा ट्रांसमिशन को सक्षम बनाता है। ठीक, सक्षम बनाता है किनके, दो नेटवर्क वाले उपकरणों के बीच में। ठीक, तो इसको करेक्ट करना है, क्या बनाता है इसको करेक्ट का मतलब है, करेक्टेड का मतलब है कि किस चीज को, किस किस चीज की सहायता से ये एक इसको सुरक्षित बनाता है। भाई किस चीज की सहायता से सुरक्षित बनाता है, तो ऑप्शन ए है आपका नेटवर्क, बी है आपका कंट्रोल, सी है आपका इंटरनेट और डी आपका गेटवे है। तो जिन लोगों को इस आंसर, इसका, इस क्वेश्चन का ऑप्शन आंसर पता है वो लोग आंसर दें, जल्दी से कमेंट में आंसर दें, जल्दी से कमेंट करा करें आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को क्लास शेयर करा करें, जिससे मैं आप लोगों के O-LEVEL से जुड़े हुए हर एक मॉड्यूल में काफ़ी मदद कर पाऊँ। ठीक, अब देखिए मैं आप लोगों को आज फिर बता देता हूँ कि जितने भी लोग O-LEVEL के सेकंड पेपर की तैयारी कर रहे हैं तो वो मेरे सिर्फ और सिर्फ इस एमसीक्यू को देखेंगे तब भी इजीली पास हो जाएंगे। ठीक है, तब भी इजीली पास हो जाएंगे। पर अगर वो लोग अच्छा ग्रेड लाना चाहते हैं O-LEVEL में, एस ग्रेड लाना चाहते हैं, ए ग्रेड लाना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको मेरे थ्योरी लेक्चर्स भी देखने होंगे।
आप अगर सिर्फ और सिर्फ मेरे नोट्स से पढ़ लेते हैं तो ईजिली आपके O-LEVEL में ईजिली ए ग्रेड आ ही जाएगा। मैं M2R5.1 की बात कर रहा हूँ, अभी जो मेरा चैप्टर जो मेरी मॉड्यूल चल रहा है मैं उसकी बात सिर्फ कर रहा हूँ अभी, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो हमारे थ्योरी क्लासेस हैं वो हम लोगों के हम ऐप पर पड़े हुए हैं। जो हमारा ऐप है वो आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन उसका लिंक दे दिया जाता है उसको डाउनलोड करने का, ठीक है। आप वहां पर जाकर फ्री नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट्स पर जाकर हम हमारे बारे में पता भी कर सकते हैं। जो हमारी वेबसाइट्स है उसका फुल नाम है W W dot triple C WiFi dot com, ठीक। जो हमारी वेबसाइट है वह है triple C WiFi dot com. आप जाकर इजीली इजीली इस पर जाकर किसी भी प्रकार की कोई जानकारी को ले सकते हैं। अब देखिए मैं आप लोगों को यहाँ पे अपनी वेबसाइट्स के बारे में दिखा देता हूँ कुछ, ठीक है। चलिए, सभी लोग जो भी तैयारी कर रहे हैं वो एक बार आके वेबसाइट पे प्लीज़ चेक करें। मेरे नोट्स पड़े हुए हैं, मैंने थ्योरी क्लासेस अटेंड कराई हैं, उन सभी चीज़ों को आप लोग आके एक बार यहाँ पे देख लीजिए, आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आके ये बस ऐसे ही ट्रिपल सी वाईफाई लिख देता हूँ। देखिए ये हम लोगों की वेबसाइट आ गई, ठीक। यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, चैप्टर वाइज ऑनलाइन मिल जाएंगे चीज़ें सारी, ठीक है। या triple C exam previous year के भी मिल जाएंगे, ट्रिपल सी का भी आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक। तो जैसा ही आप यहाँ पे जाएंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा, ठीक। अब आप यहाँ पे जाके अगर किसी भी प्रकार के नोट्स या ई बुक को डाउनलोड, MCQs को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, ठीक, ठीक है। अगर किसी को किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप जाके अब देखिए यहाँ पे जो जितने भी बैचेस चलने वाले हैं यहाँ पे चल सक चल रहे हैं, ठीक, ट्रिपल सी के, O-LEVEL के। तो मैं आप लोगों की एक बार O-LEVEL का महत्व बता देता हूँ। अब O-LEVEL का महत्व उन सभी लोगों को पता होगा जो किसी गवर्नमेंट की गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी से जुड़े हुए हैं या सिविल की तैयारी कर रहे हैं। अब देखिए जैसे बहुत से इस टाइम पे आर ओ ए आर ओ के एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो ए आर ओ में जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसमें O-LEVEL सर्टिफिकेट आपके पास हो, ठीक, तभी आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं।
तभी आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो अब सिर्फ ऐसा तो है नहीं एक ही सेक्टर में मांग रहे हैं, अभी आने वाले समय में, आने वाले समय में O-LEVEL का महत्व तो और बढ़ेगा। कई सारे सेक्टर्स में, कई सारे सेक्टर्स में आपको O-LEVEL की मान्यता मिलेगी। कई सारे सेक्टर्स में O-LEVEL की मान्यता को मांगेंगे कि अगर आपके पास O-LEVEL है, o level exam आपने पास कर रखा है, ठीक है, सारे एग्जाम क्वालिफाइड हैं, ठीक, तो आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आप सभी लोगों से ये निवेदन करूंगा कि आप सभी लोग O-LEVEL की तरफ अग्रसर होइए, ठीक है। अगर सिर्फ आप O-LEVEL कर लेते हैं, अब आप घर पे रह के किसी भी टाइप, टाइप की पार्ट टाइम जॉब या फ्रीलांसिंग जैसी चीज़ें कर सकते हैं। O-LEVEL हमें कई काफ़ी चीज़ें सिखा देता है, हर एक चीज़ का इंट्रोडक्शन बता देता है, ठीक। अब हर एक चीज़ का इंट्रोडक्शन क्या, अब आपको फ्रीलांसिंग करनी है, जिन लोगों को फ्रीलांसिंग के बारे में नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, ठीक है, कि फ्रीलांसिंग क्या होती है। ठीक, घर पे बैठकर पैसा कमा सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे किसी भी चीज़ का कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बस मैं बच्चों के लिए बता रहा हूँ कि जो लोग O-LEVEL कर लेंगे उनके लिए रोजगार के साधन इजीली मिल जाएंगे, ठीक। फ्रीलांसर या फ्रीलांसिंग, फ्रीलांसिंग क्या होती है, इसमें कंपनी, किसी भी कंपनी की जॉब्स वहाँ पे दे रखी होती हैं, उस पर आपको सिर्फ और सिर्फ डेटा एंट्री करना होता है या किसी भी प्रकार का वेब पेज बना के देना होता है, ठीक है, या लोगों को डिज़ाइन करके देना होता है। तो ये जितनी भी सारी चीज़ें हैं ये O-LEVEL के माध्यम से हो जाती हैं। डेटा हैंडलिंग या डेटा एंट्री है, ये एक्सेल की वजह से हो जाती है, ठीक। तो O-LEVEL करने के भी ये फ़ायदे हैं कि आप बेरोज़गार तो नहीं रहेंगे और जो आपके एग्ज़ाम होंगे, किसी भी प्रकार के गवर्नमेंट एग्ज़ाम होंगे जिनमें आरओ या एआर, जैसे आरओ या एआरओ ओ के लिए O-LEVEL मांगा जाता है, तो आप उसके लिए भी क्वालिफाइड होंगे, ठीक। तो चलिए आज इसमें ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं। तो इस टेन नंबर क्वेश्चन का आंसर ए है, नेटवर्क, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस नंबर के क्वेश्चन में कह रहा है कि इन ईमेल, ईमेल में is use to track a messages precise journey through each mail server as well as the location to which it is sent। कि ईमेल में प्रत्येक मेल सर्वर के माध्यम से संदेश को सटीक यात्रा के साथ-साथ उस स्थान को ट्रैक करने के लिए उपयोग किया जाता है जहां इसे भेजा गया है। किसे उपयोग करा जाता है?
स्थान को ट्रैक करने के लिए किसका प्रयोग करा जाता है? तो क्या आपका option number A envelope for the message, option number B message header, option number C message body, या option number D notification of messages. किन को भेजा जाता है किसी भी स्थान को ट्रैक करने के लिए? तो जो आपका आंसर नंबर बी है वो सही हो जाएगा कि मैसेज हेडर को हम लोग ट्रैक करते हैं, मतलब मैसेज हेडर जो है वो ट्रैक करता है और इसी पर एड्रेस लिखकर आता है। ठीक, तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा है ट्वेल्व नंबर और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आया है, इसलिए हो सकता है आपको हमारी एमसीक्यू क्लास में इस इस क्वेश्चन को कई बार देखने को मिल जाए। कह रहा an information system through which we access web resources and services available by the internet. एक सूचना प्रणाली जिसके माध्यम से हम इंटरनेट द्वारा उपलब्ध वेब संसाधनों और सेवाओं तक पहुंचते हैं। अब ऐसी कौन सी प्रणाली है या ऐसा कौन सा संसाधन है जिसके द्वारा हम इंटरनेट पर उपलब्ध वेब संसाधनों और सेवाओं तक पहुंचते हैं, किसके द्वारा? तो क्या हम लोग option number A W W के द्वारा पहुंचते हैं, option number B H T T P के द्वारा पहुंचते हैं, या option number C T C P के द्वारा पहुंचते हैं, option number D U D P के द्वारा पहुंचते हैं। तो इसमें क्या आंसर सही हो जाएगा? तो देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू जो है ये सिर्फ वर्ल्ड वाइड कनेक्ट होने के लिए होता है, ठीक, पर किसी भी एक स्पेसिफिक वेब पर जाने के लिए आपको एच टी टी पी प्रोटोकॉल की आवश्यकता पड़ती है जी। तो इसमें आंसर आपका बी सही हो जाएगा। टीसीपी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होता है जो ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता है। यूडीपी यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल है जो सिर्फ और सिर्फ कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल के रूप में यूज करा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं जो कि हमारा है थर्टीन नंबर। चलिए इसमें देख लेते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है एन ऑनलाइन एप्लीकेशन, एक online application that let lets user login, जो एप्लीकेशन के उपयोगकर्ताओं को लॉगिन करने and installed on a different machine, और एक डिफरेंट मशीन यानी डिफरेंट डिवाइस पर इंस्टॉल करने and utilize applications set up on distant computer is, मतलब इंस्टॉल करने और दूर के कंप्यूटर पर सेट किए गए एप्लीकेशन का उपयोग करने के लिए सुविधा देता है।
तो वो क्या है? क्या वो इंटरनेट है, A B H T T P है, सी टेलनेट है या डी एफ टी पी है? जो किसी भी एक ऑनलाइन एप्लीकेशन पर लॉगिन करके, ठीक है, एक ऑनलाइन एप्लीकेशन पर लागू कर लॉगिन करके हम एक मशीन को या दूर रखे कहीं कंप्यूटर को उस एक्सेस उस एप्लीकेशन की सहायता से एक्सेस कर सकते हैं। तो निम्नलिखित में एक सुविधा कौन देता है किसी दूर के कंप्यूटर को या मशीन को एक्सेस करने की इंटरनेट के माध्यम से? क्या वो इंटरनेट देता है या एच टी टी पी हो गया, टेलनेट हो गया या F T P, T T P, F T P हो गया? तो मैंने आपको पिछली क्लास में ही टेलनेट के बारे में बताया था कि टेलनेट क्या करता है। ठीक है, टेलनेट आपके सिस्टम से जुड़ी हुई मशीनों, आपके सिस्टम से जुड़ी हुई मशीनों, ठीक है, और दूर रखे कंप्यूटरों, दूर रखे क्या कहीं दूसरे शहर में रखे कंप्यूटरों को एक्सेस करने की अनुमति देता है। जी हाँ, तो वो टेलनेट आपका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो है 14 नंबर। क्या कह रहा है देख लेते हैं। इसमें कह रहा है a program that search based on user specified keywords और कैरेक्टर्स, कि एक प्रोग्राम जो एक स्पेसिफाइड कीवर्ड्स, यूजर के द्वारा एक स्पेसिफाइड कीवर्ड और कैरेक्टर है, दैट मैच द डेटाबेस, जो डेटाबेस बेस से बेस से मैच कर जाता है, ठीक है, वो निम्न में से क्या है? एक प्रोग्राम जो डेटाबेस से मेल खाने वाले उपयोगकर्ता निर्दिष्ट कीवर्ड या वर्डों के आधार पर खोज करता है, वो निम्न में से क्या है? क्या वो इंटरनेट है, क्या वो सर्च इंजन है, क्या वो आईआरसी है या एफटीपी है? सभी लोग इसका आंसर कमेंट में जल्दी दीजिए, जल्दी दीजिए, मैं आप लोगों का वेट कर रहा हूँ, आप लोगों के कमेंट का वेट कर रहा हूँ, जल्दी से कमेंट करिए इसका आंसर क्या सही होगा। थोड़ा सा दिमाग लगाइए। पिछली तीन चार क्लासों में जिन, जिन्होंने भी तीन चार क्लासें कंटिन्यू करी होंगी उनको इसके बारे में पता होगा। जल्दी से करिए, जल्दी से आंसर दीजिए इसका। तो जब भी हम किसी भी प्रकार के कीवर्ड को, कीवर्ड को यानी किसी भी वेबसाइट के नाम को या किसी वर्ड को सर्च कहाँ करते हैं, कहाँ पे सर्च करते हैं, तो भाई साहब वो हम सर्च इंजन पे सर्च करते हैं।
कहाँ पे सर्च करते हैं? सर्च इंजन पे सर्च करते हैं, ठीक है, तब जाके हमको ये रिजल्ट मिलता है, ना कि इंटरनेट पे। तो इस और ना ही आईआरसी पे और ना एफटीपी पे। अब जिन लोगों को आईआरसी का मतलब नहीं पता है उन लोगों को मैं बता दूं, आईआरसी होता है इंटरनेट रिले चैट, ठीक है। आईआरसी जो है इसका फुल फॉर्म होता है, यहाँ पे मैं लिखे दे रहा हूं, इंटरनेट रिले चैट, ठीक। अब इंटरनेट रिले चैट क्या है, तो ये इंस्टेंट मैसेजिंग एक सॉफ्टवेयर होता है। इसका प्रयोग हम लोग इंस्टेंट मैसेज करने के लिए करते हैं, ठीक। एफटीपी आपको सभी लोग, सभी लोगों को पता है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। हाँ, तो इस 14 नंबर के क्वेश्चन में आपका बी वाला आंसर एकदम सही हो जाएगा, ठीक। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो कह रहा है कि service that is used to host website on web server, वह सेवा जिसका उपयोग वेब सर्वर पर वेबसाइट होस्ट करने के लिए किया जाता है। कि ऐसी कौन सी सर्विस है जिसका उपयोग वेबसाइट को होस्ट करने के लिए किया जाता है? तो क्या वो एक्सट्रेन है या सर्च इंजन है या वेब होस्टिंग है या एचटीएमएल है? जल्दी से कमेंट करिए क्या हो सकती है। अब जो लोग यहाँ पे इस होस्ट और इस होस्ट को लेके चलेंगे तो देखिए आपका यहाँ पे आंसर सही तो हो जाएगा। किसी भी वेबसाइट को होस्ट करने के लिए वेब होस्टिंग की जरूरत तो पड़ती है, वेब होस्टिंग की जरूरत तो पड़ती है, ठीक है। लेकिन इस तरीके से आंसर ना लगाया करिए। कभी-कभी क्वेश्चन जो नाइलेट है वो आपके क्वेश्चंस में हेर फेर कर देता है, मतलब सेम टाइप के क्वेश्चंस आपको दे देगा, फिर उसको सॉल्व करने में आपको समस्या होगी, ठीक। तो चलिए इसमें देख, इसमें आपका जो आंसर है वो सी सही है, ना ही एक्सटेंड होगा, सर्च इंजन आप सभी लोग जानते हैं, और एचटीएमएल तो बिल्कुल भी नहीं होगा। ये वेबसाइट को होस्ट नहीं करता है, ये वेबसाइट उल्टा क्रिएट करता है। मतलब किसी भी वेबसाइट को क्रिएट करने के लिए हम लोग एचटीएमएल का यूज करते हैं, वेबसाइट के बेस को, ठीक। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का है, यहाँ पे कह रहा है कि what is a group of linked document and other materials that are connected through hyperlinks and URL is called. Hyperlink और यूआरएल के माध्यम से जुड़े हुए लिंक, जुड़े हुए लिंक, जुड़े हुए लिंक किए गए दस्तावेजों और अन्य सामग्रियों के समूह को क्या कहा जाता है? अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन समझने वाला है, कह रहा है कि ऐसे डॉक्यूमेंट्स, ऐसे डॉक्यूमेंट्स जो किसी यूआरएल और हाइपरलिंक के माध्यम से किन्हीं दूसरे डॉक्यूमेंट्स पर, किन्हीं दूसरे डॉक्यूमेंट्स पर या किन्हीं दूसरे मटेरियल्स पर, ठीक है, एक ग्रुप के फॉर्मेट में कलेक्ट होते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो चलिए मैं उन्हें बता देता हूँ आपकी जानकारी के लिए कि उन्हें कहा जाता है वेब होस्ट कहा जाता है, वेब कहा जाता है, होस्ट कहा जाता है, यूआरएल कहा जाता है या सर्वर कहा जाता है। ठीक, तो उन्हें वेब कहा जाता है। ठीक, अब कैसे वेब कहा जाता है तो देखिए आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्रोम खोला, ठीक, यहाँ पे आए, जैसे ट्रिपल सी वाईफाई के बारे में सर्च किया तो देखिए ये सब क्या आ गए, ये वेब ही तो आ गए, वेबसाइट्स ही तो आ गई, ये वेबसाइट्स ही तो आ गई। अब ये एक तरीके के लिंक ही तो हैं, इन्हें हाइपर लिंक बोल लीजिए, हाइपर लिंक बोल लीजिए, ये एक तरीके के हाइपर लिंक ही तो हैं और इनके अंदर वो मटेरियल या डेटा रखा हुआ है और वो जो डेटा रखा हुआ दूसरे डॉक्यूमेंट पर रखा हुआ, जैसे इन पे क्लिक करेंगे दूसरे डॉक्यूमेंट पे चले जाएंगे। ठीक, जैसे इस पे क्लिक करते हैं, ठीक, तो देखिए हम लोग अभी नेक्स्ट डॉक्यूमेंट पे पहुंच जाएंगे। इंटरनेट थोड़ा स्लो है, ये देखिए यहाँ पे पहुंच गए। ये एक डॉक्यूमेंट बना हुआ है, ठीक है, ये एक डॉक्यूमेंट बना हुआ है जहां पे ये लोगो रखा हुआ है और इस तरीके से कुछ वेबसाइट्स दे रखी है। ठीक, चलिए हम लोग अपने काम पे आ जाते हैं। तो इस वाले ऑप्शन में आपका वेब आंसर ए आंसर एकदम सही हो जाएगा। ठीक है, होस्ट नहीं होगा, यूआरएल नहीं होगा और ना ही सर्वर होगा। ठीक है, चलिए आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कह रहा है कि which of the following is not a type of e-commerce? Which of the Which of the following is not a type of e commerce. निम्नलिखित में से कौन सा एक ई कॉमर्स का तरीका नहीं है? ठीक है, एक प्रकार नहीं है। तो कह रहा है बी टू बी। अब बी टू बी क्या होता है? बी टू बी होता है business to business. B to B होता है बिजनेस टू बिजनेस। ठीक, अब बिजनेस टू बिजनेस का मतलब कि एक बिजनेसमैन ने किसी दूसरे बिजनेसमैन से किसी भी चीज को खरीदा, ठीक है, तो उसे बी टू बी बोल देते हैं। B to B, businessman to businessman तक की चीजें वो रहेंगी। ठीक, एक बिजनेसमैन खरीद लेगा, दूसरा बिजनेसमैन, एक बिजनेसमैन से दूसरा बिजनेसमैन खरीद लेगा, या एक बिजनेसमैन दूसरे बिजनेसमैन को बेच देगा। फिर इसमें कह रहा है कि B to C, B to C, ठीक है, बी टू सी मतलब business to consumer, business to consumer. अब ये तो एक ई कॉमर्स का तरीका हो गया, ठीक है, बिजनेस टू कंज्यूमर मतलब एक बिजनेसमैन है, उसने अपने कस्टमर्स को किसी भी चीज को बेच दिया, तो ये तो हो गया एक तरीका आपके बिजनेस का। अब इसमें लेकिन पूछ क्या रहा है, आप ये तो देखिए, इसमें पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ई कॉमर्स का एक प्रकार नहीं है। तो बी टू बी प्रकार है ई कॉमर्स का और बी टू सी भी है। भाई बिजनेसमैन कस्टमर को ही तो अपना कोई भी सामान बेचेगा, या C to C, C to C मतलब कस्टमर टू कस्टमर, ठीक है, कस्टमर, एक कस्टमर किसी दूसरे कस्टमर को भी तो सामान बेच सकता है। कैसे? अब जैसे मेरे पास लैपटॉप है, मैंने अपना पुराना लैपटॉप किसी दूसरे जरूरतमंद को बेच दिया, तो मैं कोई यहाँ पे बिजनेसमैन तो हूँ नहीं, मैं भी एक कंज्यूमर हूँ ना, ठीक है। तो इस तरीके के बिजनेस को सी टू सी टाइप कह दिया जाता है, ठीक। तो ये भी आपके ई कॉमर्स का तरीका है। हम लोग लास्ट वाला देख लेते हैं, डी टू डी। जो डी टू डी है ये होता है डिस्क टू डिस्क। अब डिस्क टू डिस्क तो किसी भी प्रकार के कॉमर्स में या बिजनेस वाले सेक्टर सेक्टर में नहीं आएगी मेरे हिसाब से, ठीक। तो ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, option number D, option number D आपका एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं, जो कि हमारा है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। ये क्या कह रहा है देख लेते हैं। कह रहा है which application from the list below offers real time और रियल टाइम कम्युनिकेशन। निम्नलिखित में से नीचे कौन सा एप्लीकेशन वास्तविक समय या वास्तविक समय संचार प्रदान करता है?
कौन सा ऐसा एप्लीकेशन है जो रियल टाइम या रियल टाइम कम्युनिकेशन को प्रेजेंट करता है? तो निम्नलिखित में से कौन सा है बताइए। अब रियल टाइम क्या होता है सभी लोग पहले बताइए। वास्तविक समय क्या होता है? जिनको वास्तविक समय के बारे में पता होगा वो लोग इसका आंसर तुरंत दे लेंगे। जिन सब लोगों को रियल टाइम के बारे में पता होगा वो सभी लोग इसका आंसर दे लेंगे। तो क्या वो यूट्यूब पर प्रदान करता है या गूगल पर, सी इंटरनेट वीडियो या डी कोलैबोरेट कंप्यूटिंग? बताइए आप किस पे करता है। कुछ लोगों को लगेगा कि यूट्यूब पर तो हम लोग लाइव आ सकते हैं तो उस पर वास्तविक समय को दिखाता है। नहीं, उस पर वास्तविक समय को तो नहीं दिखाएगा, ना ही वास्तविक समय संचार को दिखाएगा। तो आपका ए वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। ठीक, गूगल नहीं, गूगल पे भी कुछ नहीं हो, लाइव हो सकता है। लाइव तो होगा पर वो वास्तविक समय के अंदर नहीं, नहीं आएगा। ठीक है, इसमें आपका जो ऑप्शन है वो डी सही हो जाएगा, जिसे बोलते हैं कोलैबोरेटिव कंप्यूटिंग। ठीक है, जिसे बोलते हैं कोलैबोरेटिव कंप्यूटिंग। अब कोलैबोरेटिव कंप्यूटिंग होती क्या है? ठीक है, कोलैबोरेटिव कंप्यूटिंग होती क्या है तो इसके बारे में बता दूँ कि देखिए किसी भी कंप्यूटर की घटना को वर्णित करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। ये एक नई टेक्नोलॉजी है, ठीक, ये एक नई टेक्नोलॉजी है, काफ़ी नई टेक्नोलॉजी। ठीक, इसके बारे में हम लोग ज़्यादा नहीं देखेंगे, अपने ज़्यादा समय को वेस्ट नहीं वेस्ट नहीं करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो इस वाले में ऑप्शन आपका ठीक एकदम सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग अपने आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हम लोगों का जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि which of the following is not a e commerce website. निम्नलिखित में से कौन सी एक ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है? ई और कॉमर्स, ई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक और कॉमर्स का मतलब तो सभी लोग जानते ही हैं। ठीक, तो आप बताइए कि इसमें निम्न कौन सी एक ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है? जी जल्दी बताइए। मतलब आप किस एप्लीकेशन से या किस वेबसाइट से ऑनलाइन खरीदारी नहीं कर सकते हैं? सभी लोगों को इसका आंसर पता होगा। फ्लिपकार्ट से हम किसी भी प्रकार के किसी सामान को मंगा सकते हैं, मिंत्रा से भी कपड़े वपड़े मंगा सकते हैं, स्नैपडील भी एक ई कॉमर्स के की एक वेबसाइट है। विकीपीडिया, तो विकीपीडिया एक ऐसी वेबसाइट है जिसके थ्रू हम किसी भी चीज की जानकारी को ले सकते हैं। ठीक, किसी भी प्रकार की जानकारी को हम लोग ले सकते हैं। ठीक, ये सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेटिव वेबसाइट होती है।
ये सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेटिव वेबसाइट होती है। ठीक, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा है, देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो कह रहा है which of the following is not a video conferencing tool. निम्नलिखित में से कौन सा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग उपकरण नहीं है? बताइए आप सभी लोग, निम्नलिखित में से कौन सा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग उपकरण नहीं है? तो क्या वो गूगल मीट है, क्या वो स्काइप है, या क्या वो माइक्रोसॉफ्ट टीम है, या फायरफॉक्स? अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने के लिए किस किन चीज़ों की, किन किन एप्लीकेशंस का यूज़ करते हैं? तो देखिए सभी लोगों को इसका ऑप्शन पहला वाला सभी को पता होगा कि गूगल मीट के थ्रू हम लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल कर सकते हैं। स्काइप, ये भी आपका एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने का एक तरीका हो जाता है। ठीक, माइक्रोसॉफ्ट टीम, इसके थ्रू भी हम लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं। और फायरफॉक्स, तो फायरफॉक्स बेटा एक ब्राउज़र है। तो इस वाले क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर डी एकदम सही हो जाएगा। ठीक है, इस वाले क्वेश्चन में आंसर नंबर डी एकदम सही हो जाएगा, बाकी सारे गलत है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। जी, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which type of network covers a geographic distance of a metropolitan city. ठीक, निम्न किस प्रकार का नेटवर्क महानगरीय क्षेत्र की भौगोलिक दूरी को कवर करता है? अब देखिए, एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस में या पूरी एक यूनिवर्सिटी के अंदर ही अगर आपको नेटवर्क लगाना हो तो उसे हम लोग लैन बोल देते हैं। पर अगर दो महानगरों के बीच में इंटरनेट कनेक्ट करना है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? मेट्रोपॉलिटन आ गया तो मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे? चलिए जल्दी से आंसर दीजिए। यहाँ पे मेट्रोपॉलिटन आ गया तो यहाँ पे कौन सा नेटवर्क होगा? लैन होगा, मैन होगा, वैन होगा या पैन होगा? इन चारों में से कौन सा होगा? तो इन चारों में से जो आपका ऑप्शन होगा वो बी एकदम करेक्ट होगा। दो महानगरों को या मेट्रोपॉलिटन सिटी को जोड़ने के लिए जिस नेटवर्क का यूज करते हैं उसे हम लोग मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क बोलते हैं। उसे हम लोग मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क बोलते हैं। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो कह रहा है computer that serve the request of a requester is called as. अनुरोधकर्ता के अनुरोध को पूरा करने वाले कंप्यूटर को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्या सर्वर कहा जाता है, क्लाइंट कहा जाता है, सोर्स एड्रेस कहा जाता है या डेस्टिनेशन एड्रेस कहा जाता है? ठीक, तो अनुरोधकर्ता के अनुरोध को पूरा करने वाले कंप्यूटर को आप सोचिए इसके बारे में, फिर से सोचिए। ठीक है, मैं आपको पाँच सेकंड दे रहा हूं इसको सोचने के लिए, जल्दी से सोचिए और बताइए इसको क्या कहेंगे। Computer that serve the request of a requester is called as, क्या कहेंगे? क्या उस जो रिक्वेस्ट कंप्यूटर को भेज रहा है उसे सर्वर बोलेंगे, ठीक है, या क्लाइंट बोलेंगे, या सोर्स एड्रेस बोलेंगे, या डेस्टिनेशन एड्रेस बोलेंगे? किसी भी प्रकार का की रिक्वेस्ट करने वाले कंप्यूटर को या यूजर को क्या बोलेंगे इसकी लैंग्वेज में? सर्वर, क्लाइंट, सोर्स एड्रेस या डेस्टिनेशन एड्रेस? जी, तो इसको बोलेंगे हम लोग बी, क्लाइंट। मैंने बताया था जब भी सिस्टम आए या यूजर आए, ठीक है, उससे रिलेटेड कोई क्वेरी हो, उससे रिलेटेड अगर कोई क्वेरी हो तो उसे हम लोग बोल देते हैं क्लाइंट साइड। ठीक, और अगर नेटवर्क या सर्वर या डेटाबेस रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए, ठीक, तो उसे हम लोग सर्वर साइड बोल देते हैं। इस चीज के बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया भी था। देखिए फिर से बता देता हूं, ये आपका हो गया डेटाबेस या सर्वर, इसको सर्वर मान लीजिए आप। ये आपका हो गया सिस्टम, ये आपका हो गया सिस्टम। ठीक, अब अगर यहां से किसी भी प्रकार की क्वेरी को करेंगे तो इसे हम लोग बोल देते हैं, क्योंकि कंप्यूटर कर रहा है, कंप्यूटर का मतलब जो उसको जो उसको जो पर्सन यूज कर रहा होगा, जो पर्सन यूज कर रहा होगा, ठीक है, उसकी बात करेंगे ना। ठीक, तो इसे हम लोग जो कंप्यूटर की बात आएगी या यूजर की बात आएगी तो इसे हम लोग क्लाइंट साइड बोल देते हैं। और वहीं पर अगर कहता है कि जो रिक्वेस्ट का रिजल्ट हमको कंप्यूटर पर दिखता है तो वो किस, कौन उसके लिए रिस्पॉन्सिव होता है, तो उसके लिए ये सर्वर रिस्पॉन्सिव होता है। इसे हम लोग सर्वर साइड बोल देते हैं।
ठीक है, इस वाले क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर बी एकदम सही हो जाएगा। अगर इसमें किसी को भी किसी प्रकार का डाउट है, ठीक, तो वो कमेंट कर देगा, इसकी क्वेरी सॉल्व कर दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है हमारा ट्वेंटी थर्ड नंबर। कह रहा है the amount of information that can be transmitted through a communication channel is given time is called. कि किसी भी एक निश्चित समय में संचार माध्यम में प्रसा-, प्रसारित या ट्रांसमिट की जाने वाली सूचनाओं की मात्रा क्या कहलाती है? मतलब एक लिमिटेड टाइम में किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन को जो हम लोग ट्रांसमिट करते हैं, ठीक है, तो उसके मात्रा को, ठीक, उसके अमाउंट को क्या बोलते हैं? क्या उसे ब्रिज बोलते हैं? Number B host, C work station या डी बैंडविड्थ, क्या बोलेंगे? तो देखिए ब्रिज तो नहीं बोलते हैं, ब्रिज होता है एक कम्युनिकेशन, एक चीज से दूसरे चीज के बीच कम्युनिकेट करने के लिए जो रास्ता बनाता है उसे ब्रिज बोल देते हैं। होस्ट जो उस वेबसाइट को होस्ट कर रहा होता है, तो ए और बी आपका तो गलत ही हो जाएँगे। वर्क स्टेशन क्या हो जाएगा? तो वर्क स्टेशन जहाँ से हम एक किसी भी काम को कर रहे होते हैं, जहाँ से हम किसी भी काम को कर रहे होते हैं उसे हम लोग वर्क स्टेशन बोल देते हैं। ठीक है, तो इस वाले क्वेश्चन में जो आपका आंसर नंबर है वो डी एकदम सही है। ठीक, सी आंसर नंबर गलत हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि F D D I protocol O S I model की किन परतों पर काम करता है? ओएसआई मॉडल की किन परतों पर काम करता है? ठीक है, अब जिन लोगों को ओएसआई मॉडल के बारे में नहीं पता है वो लोग थ्योरी क्लास में जाकर ओएसआई मॉडल के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ठीक, क्या what layers of the OSI model does the FDDI protocol operate? FDDI protocol operate करता है किस लेयर को करता है? तो किस लेयर को करता है वो? ओएसआई मॉडल की लेयर को करता है। ठीक, ओएसआई मॉडल की एफडीडीआई प्रोटोकॉल किस लेयर को करता है? तो क्या वो फिजिकल लेयर होगी, डेटा लिंक लेयर होगी, इंटरनेट होगी, एटीएम होगी? तो देखिए इसमें से एटीएम एकदम गलत है, ईथरनेट इसके लिए एक अप्रोप्रिएट आंसर है ही नहीं। अब इन दोनों में से बचा फिजिकल लेयर या डेटा लिंक लेयर। अब इन दोनों में से आंसर बचा वो क्या हो सकता है? वो फिजिकल लेयर भी हो सकता है और डेटा लिंक लेयर भी हो सकता है। ठीक, तो इस वाले ऑप्शन में जो आपका ऑप्शन होगा वो बी एकदम करेक्ट होगा।
जो एफ डी डी आई है वो डेटा लिंक लेयर पर काम करता है। ठीक है, आपका आंसर नंबर ए गलत है। Next, how many plans are present in ATM architecture? ATM architecture में कितने प्रकार के प्लान्स एक्टिव होते हैं? अब एटीएम आर्किटेक्चर क्या है, एटीएम आर्किटेक्चर क्या है इसके बारे में भी देख लेते हैं। तो एटीएम आर्किटेक्चर जो है ये एक स्विचिंग टेक्नो टेक्निक है जो टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क में डेटा को असिंक्रोनाइज करने के लिए यूज करी जाती है। ठीक है, ये इसको एटीएम वो मत समझ लेना, वो ऑटो टेलर मशीन पैसे निकलते हैं, नहीं ये वो नहीं है, ये एकदम अलग चीज है। ठीक है, इससे डेटा हाई स्पीड में ट्रांसफर होता है। अब ये इसमें कितने प्लान्स होते हैं? तो बेटा इसमें तीन प्लान्स होते हैं। ठीक, आई होप आप लोगों ने क्लास को एंजॉय करा होगा, आप लोगों के बाद को इतनी का, सारी काफ़ी इंफॉर्मेटिव जानकारी मिली। ठीक है, और आज के लिए क्लास को इतना ही रखते हैं। ठीक है, अगर आप लोगों को किसी भी प्रकार की कोई समस्या है या मेरे इस एमसीक्यू को सॉल्व कराने में किसी प्रकार का डाउट आ रहा है, आप लोगों को लगता है कुछ सही हो रहा है या गलत हो रहा है, तो आप उसके बारे में कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप लोग कमेंट करा करें, जिससे मुझे पता चल सके कि मैं कैसा पढ़ा रहा हूँ, आप लोगों को मेरी बातें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, तो मैं अपने में सुधार करूँ कुछ। ठीक है, अगर आप लोगों को ऐसा लगता है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करिए। ठीक है, चलिए आज के लिए हम अपनी क्लास को इतना ही रखते हैं। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें।